Locomotive यानी train Engine में Sand या रेत का प्रयोग क्यों होता है? यह है सैंड बॉक्स जिसमें बालू भरा होता है। सैंड बॉक्स के निचले भाग बॉटम में सैंड इजेक्टर वाल्व लगा है, जिससे दो पाइप जुड़े हैं। ये फ्लेक्सिबल एयर पाइप है, जिससे हाई प्रेशर एयर वाल्व के द्वारा प्रवाहित होती है। दूसरा सैंड इजेक्टर पाइप है। हाई प्रेशर एयर के कारण रेत सैंड इजेक्टर पाइप द्वारा train Engine के पहिए और रेल पटरी या ट्रैक के बीच गिराया जाता है, जिससे व्हील और Railway ट्रैक के बीच घर्षण बल या फ्रिक्शनल फोर्स बढ़ जाती है, जिसके फलस्वरूप व्हील स्लीपिंग रुक जाती है। ट्रैक्शन या ब्रेकिंग के समय कमजोर एडहीजन या घर्षण के कारण लोको का पहिया ट्रैक पर पिछलने लगता है। कमजोर घर्षण के कई कारण हो सकते हैं, जैसे हाई ग्रेडियंट या चढ़ाव, ट्रैक पर पानी, पत्ते, तेल, ग्रीस का होना इत्यादि। जानकारी अच्छी लगी हो तो लाइक जरूर करें।